प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल study with pradeep पे। आपको बताते चलें कि हम लोग TGT pgt के लिए लगातार अपनी क्लास को आगे बढ़ा रहे हैं, जिसमें आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं Phylum porifera. हमारा प्रयास है कि जून के अंत तक हम आपको एनिमल किंगडम पूरी तरह से कंप्लीट करके दे देंगे, जो कि एक जूलॉजी का बड़ा पोर्शन माना जाता है। एनिमल किंगडम और प्लांट किंगडम ये दोनों जूलॉजी और बॉटनी के बड़ा पोर्शन माना जाता है। और तीसरा जो बड़ा पोर्शन है, यहाँ पे एनिमल फिजियोलॉजी है और वहाँ पे माइनर बॉटनी है। ये दोनों दो बड़े-बड़े पोजीशन है। अगर इन दोनों को हम अच्छी तरह से क्लियर कर लिए, मतलब ये चार टॉपिक को अगर हम क्लियर कर लिए तो जान लीजिए कि आपके कोर्स का 90% हिस्सा कंप्लीट हो गया। 90 नहीं 80 कह सकते हैं, 80% हिस्सा कंप्लीट हो जाता है। और हमारा प्रयास है कि एनिमल किंगडम आपका जून के अंत तक कंप्लीट हो जाएगा। इसको हम कंप्लीट, अ, पीडीएफ आपको हम प्रोवाइड करा देंगे विथ क्वेश्चन आंसर। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ से। आज porifera के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आप में से जितने भी मित्र पहली बार चैनल पे आए हैं, आपसे हम उम्मीद करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए और स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को और यहाँ से तेजी के साथ पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले Phylum porifera की बात करते हैं। तो यहाँ पे दिया गया Phylum porifera में कि the Greek philosopher Aristotle, Aristotle के बारे में तो आप जानते होंगे। एरिस्टोटल जो है फिलासफर मतलब होता है दार्शनिक। एक एक शब्द को ध्यान से सुनिएगा। द ग्रीक फिलासफर मतलब ग्रीक देश के, यूनान के जो है दार्शनिक हैं अरस्तु, हिंदी में अरस्तु कहते हैं, इंग्लिश में एरिस्टोटल कहा जाता है। Was the first of the recognise sponges as the animal. इन्होंने सबसे पहले ये रिकॉग्नाइज किया, पहचाना कि स्पंज जो होते हैं वो एनिमल होते हैं। Subsequently biologist regarded them plant. उसके पहले इसको किस में रिगार्ड किया गया था, किस में रखा जाता था, प्लांट में रखा जाता था। And even lifeless house of worm and the crustacea which built them the them and lived in them. उससे कोई मतलब नहीं। यहाँ पर आ जाइए, जॉन इलिस, जॉन इलिस को आप याद रखेंगे। John Ellis restabilise their animals nature in 1765। यानी आपसे पूछा जाए कि स्पंज को सबसे पहले स्पंज कहने का काम किसने किया था, एनिमल बताने का काम, तो आप कहेंगे कि वो काम एरिस्टोटल के द्वारा किया गया था। और सेकंड, जब आपके आधुनिक युग की बात हो रही थी तब किसने कहा, तो आप कहेंगे आधुनिक युग में जो है जॉन एलिस ने इसे रीस्टेबलाइज किया और बताया कि ये एनिमल नेचर के पाए जाते हैं। और ये घटना है 1765 ईस्वी की। आगे बढ़ जाते हैं, अब बात करते हैं इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक फीचर की। सबसे पहले हम बॉडी फॉर्म की चर्चा कर लेते हैं कि इसकी बॉडी कैसी होती है। The body from varies considerably, यानी ये जो अलग अलग फॉर्म शेप साइज में होती हैं, ठीक है, वेरीज करती रहती, विभिन्नता पाई जाती है। Some sponges are vase like, कुछ कैसे होते हैं, वास लाइक होते हैं, ठीक है। आर सिलेंड्रिकल, या तो सिलेंडर जैसे होते हैं, ठीक है।
But the majority of the flat, ज़्यादातर कैसे होते हैं, फ्लैट होते हैं। ग्लोबुलर, ग्लोबुलर मतलब ग्लोब जैसा हिस्सा बनाते हैं, ऐसे ग्लोबुलर गांठ जैसे हिस्से में पाए जाते हैं। इरेगुलर असममित होते हैं और ब्रांचिंग मास, कुछ ब्रांच शाखाओं जैसे पाए जाते हैं। यानी कह रहे हैं कि कुछ शाखाओं जैसे पाए जाते हैं, कुछ गांठ जैसे पाए जाते हैं, कुछ अनिश्चित होते हैं, कुछ कैसे होते हैं, सिलेंडर जैसे होते हैं और कुछ वास लाइक पाए जाते हैं। ठीक, सिमेट्री की बात करते हैं। द वास लाइक, जो वास लाइक होते हैं या ये जो होते हैं कैसे होते हैं, इनमें रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। ये पॉइंट आपको नोट करना है, इसलिए नोट करना है कि प्रश्न आपको कंफ्यूज करेगा। रेडियल आपने पढ़ा है, जब क्लासिफिकेशन आप पढ़ रहे थे तो वहाँ पे पढ़े थे कि जो स्पंज हैं वो एसिमेट्रिकल होते हैं। आपके क्लासिफिकेशन में मेंशन भी है कि एसिमेट्रिकल होते हैं, लेकिन जो वास लाइक के स्पंज होते हैं वो कैसे होते हैं, आपके रेडियल सिमेट्री के पाए जाते हैं। तो ये बात आप अपने जहन में रखेंगे, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आपकी हो गई। बाकी सभी कैसे होते हैं, एसिमेट्रिकल होते हैं। क्लियर हो गया? यानी जो वास लाइक के होते हैं वो कैसे होते हैं, जैसे पूछ लिया मान लीजिए आपके क्वेश्चन में कि the vase like sponges है द सिमेट्री ऑफ, तो वहाँ पे आपको आंसर देना होगा रेडियल सिमेट्री। आपको ऑप्शन भी यही देगा, एसिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल, और जैसे स्पंज देखेंगे आप तुरंत भाग करके किसको लगाएंगे, एसिमेट्रिकल को, और आपका आंसर गलत हो जाएगा। आप वहाँ पे स्थिरता से सोचेंगे और वास लाइक को किस में लगाएंगे, रेडियल सिमेट्री में। एक प्रश्न आपका यहाँ पे हो गया। ठीक है, चलिए आगे जर्म लेयर की बात करते हैं। तो बिना सोचे समझे स्पंज देखिए, जर्म लेयर डिप्लोब्लास्टिक होगा, और डिप्लोब्लास्टिक मैंने आपको बताया था, डिप्लोब्लास्टिक मतलब एक जो होती है आपको एक्टोडर्म होता है, इंडोडर्म होता है, एक्टोडर्म इंडोडर्म, और बीच में क्या पाया जाता है, मीजोग्लिया पाया जाता है। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, डिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ जाएं। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, देखिए जब हमने प्रोटोजोआ आपको पढ़ाया तो हमने कहा कि प्रोटोजोआ का जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है वो क्या होता है, वो प्रोटोप्लाज्मिक लेवल का होता है। क्या होता है, प्रोटोप्लाज्मिक लेवल का लेवल पाया जाता है। लेकिन जैसे हम porifera में आएंगे उसमें सेलुलर लेवल का क्या पाया जाएगा, ऑर्गेनाइजेशन पाया जाएगा। यानी एनिमल कैसा होगा, सेलुलर लेवल का होगा। ये सभी बंच तो बनाते हैं, सेलों का गुच्छा बनता है, लेकिन इन सेलों के गुच्छे में क्या होता है कि सभी सेलें अपने अपने में स्वतंत्र होती हैं। यानी यह भी सेल अपना रिस्पायरेशन डाइजेशन कर रही है, यह भी अपना रिस्पायरेशन डाइजेशन, यह भी, यह भी, यह भी, यानी कोई किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। सभी सेलें इंडिपेंडेंटली अपने वर्क को डिपेंड कर रही हैं, कर रही हैं, मेटाबॉलिज्म रिएक्शन को कर रही हैं। अतः हम इसे कह सकते हैं सेलुलर लेवल का जो है क्या पाया जाता है, यहाँ पे ए ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। ठीक है, पूरा पढ़ने की तो आवश्यकता है नहीं, मैंने आपको बताया सारी चीज़ें जो लिखी गई वही मैंने बताया कि सिंपल ऑर्गेनिज्म है, ये बंच में पाए जाते हैं, गुच्छों में पाए जाते हैं, टिश्यू और आर्गन का फॉर्मेशन नहीं होता है। सभी कोशिकाएं, जितनी भी कोशिकाएं होती हैं वह सभी कोशिकाएं क्या काम करती हैं, अपना एक ऑर्गेनाइजेशन बनाती हैं और उन ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से रहती हैं। भले उस ऑर्गेनाइजेशन के सभी मेंबर एक साथ रहते हैं सेल के, लेकिन सभी इंडिपेंडेंटली अपने मेटाबॉलिक रिएक्शन के लिए क्या होते हैं, अपने वर्क को करते रहते हैं। इधर आ जाते हैं और उसके बाद आ जाते हैं हेड। हेड रीजन की बात करें, चूंकि सेलुलर लेवल का अर्निंग में हेड तो पाया ही नहीं जाएगा, तो no head present in the sponges. Appendage की बात करें, लोकोमोटरी आर्गन की अगर बात करें तो वह भी मिसिंग होते हैं, ठीक है। बॉडी वॉल की बात करते हैं, the body wall consist of the two impact layer. Body wall जो इसकी शरीर की लेयर होती है, दो लेयर से मिलकर के बनी होती है। ऊपर वाली लेयर को, आउटर लेयर को आउटर डर्मल लेयर और पिनेकोडर्म कहते हैं, एंड इनर को क्या कहते हैं, कोइनोसाइटिक आर द कोइनोडर्म कहते हैं। कह रहा है कि ऊपर वाली जो लेयर होती है उसे डर्मल लेयर कहते हैं और जो अंदर वाली होती है उसे पिनेकोडर्म या इनर कोनोसाइटिक लेयर या कोनोडर्म कहा जाता है। नीचे देखिए ग्रीन कलर वाले में कह रहा है the dermal layer consist of the flat cell called the pinacocyte. कह रहा है जब ये फ्लैट सेल का निर्माण करती हैं तो उसे पिनेकोसाइट्स कहते हैं, और जब ओवल सेल का निर्माण करती हैं तो इसे पोरोसिस्ट कहा जाता है या पोरोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। कह रहा है जो लेयर है, डर्मल लेयर है, डर्मल लेयर जब क्या काम करती हैं, फ्लैट सेल होती हैं, चपटी होती हैं, तो उसे हम लोग पिनेकोसाइट कहते हैं, और जब वही ओवल होती हैं तो उसे पोरोसाइट कहा जाता है। The co-, the coenocytic layer consists of the characteristic flagellated collar cell or choanocytes. Between these layer a gelatinous material named the mesohyl or the mesenchyme. कह रहा है कि इन लेयर के बीच में कौन से, एक तो जो ऊपर वाली है आउटर कवरिंग और इनर कवरिंग के बीच में जो लेयर के बीच में स्पेस पाया जाता है वहाँ पे एक जिलेटिनस सब्सटेंस पाया जाता है, पदार्थ पाया जाता है, जिसका नाम मेजोहिल अथवा इसी को क्या कहते हैं, मेजनकाइम कहते हैं। याद रखिएगा मेजोहिल मेजोकाइम से प्रश्न पूछे गए हैं और कहाँ पाए जाते हैं, कोनोसाइट लेयर और दूसरी वाली लेयर कौन सी है, आप देखिए यहाँ पे कह रहा कि कोनोसाइट लेयर एक पिनेकोडर्म लेयर है, इन दोनों के बीच में जो स्पेस होता है उस स्पेस में क्या होता है, जिलेटिनस मटेरियल पाए जाते हैं जिन्हें मेजोहिल या क्या कहते हैं मेजोकाइम कहा जाता है। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हमने पांच प्रश्नों पे चर्चा कर ली, ठीक है, पांच छह प्रश्न आपके हो गए और ये सभी प्रश्न आपको अभी देखने को मिलेंगे और इस, इस तरह के सभी प्रश्न आपसे पूछे भी जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, बॉडी कैविटी पर आ जाते हैं। आज हमें porifera कंप्लीट करना है, एक घंटा लगे, दो घंटा लगे, दस घंटा लगे, चाहे जितनी टाइम लगेगी, वैसे ज़्यादा है नहीं, बस आठ पीडीएफ है। कितने पीडीएफ? आठ पीडीएफ हैं और हम लोग अभी पहले पे हैं, ठीक है। टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगी लेकिन पूरा porifera आज हमें कंप्लीट करना है और आज ही आपका कल की डेट में सिलेंट्रेटा, प्लेटेहेलमिन्थीज, एस्केलमिन्थीज, हमारा प्रयास है कल हम लोग तीन को कंप्लीट करेंगे और फिर उसके बाद जो है जो भी आगे की टॉपिक होगी उससे हम लोग तेजी के साथ कवर करते रहेंगे। चलिए बॉडी कैविटी की बात करते हैं। The body wall encloses a large cavity. कह रहा है बॉडी में इसके एक बड़ी सी कैविटी पाई जाती है। अगर आपको याद होगा आपने बीएससी में बनाया था जो है स्पॉन्जोसिल कैविटी, तो आपने ऐसे बनाया था, ऐसे एक बना दिए थे, बीच बीच में स्पेस कटा हुआ था और यहाँ पे ऐसे ऐसे कोशिकाएं आपने बनाई थी, याद होगा आपको। और इस बीच में कोनो यहाँ पे लिखे थे स्पॉन्जोसिल कैविटी, याद आया? तो ये डायग्राम आप बीएससी में बनाए हैं, डायग्राम वगैरह की कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पे आवश्यकता है नहीं, ठीक है। डायग्राम वगैरह हम लोग जब वीडियो क्लास करेंगे तो वहाँ पे बना बना के डिस्कस करेंगे। अभी हमारा मेन मुद्दा है कि हम पॉइंट को अपने सभी जोड़ सकें, ठीक है। तो वही कह रहा है the body wall encloses is the large cavity the spongocoel and in the most cases also contain in its thickness numerous small cavity the canal. Either the spongocoel or certain canals are lined by the choanocyte with flagella, ठीक है। तो स्पॉन्जोसिल याद रखिएगा। और नीचे आ जाते हैं, all the cavities in the sponges body are inter communicating. कह रहा है जो कैविटी होती हैं वो बॉडी से जुड़ी हुई होती हैं and collectively referred to as the canal system. और यही कारण होता कि उन्हें हम लोग कैनाल सिस्टम कहते हैं, चूंकि एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होती हैं तो यही कारण होता कि उसे हम लोग कैनाल सिस्टम कहते हैं। The these are three main type of the canal system. और जो हम porifera की अगर हम बात करें तो यहाँ पे तीन प्रकार के आपके जो हैं कैनाल सिस्टम पाए जाते हैं, एस्केनॉइड टाइप का, साइकेनॉइड टाइप का और एक है आपका ल्यूकेनॉइड टाइप का। एस्केनॉइड टाइप का जो कैनाल सिस्टम पाया जाता है वो ल्यूकोसोलिनिया में पाया जाता है। ऑप्शन ए पे चलिए आप, एस्केनॉइड टाइप का जो कैनाल सिस्टम पाया जाता है वो किसमें पाया जाता है? ल्यूकेसोलिनिया में पाया जाता है। जबकि साइकेनॉइड टाइप का जो होता है प्रेजेंट इन द साइकान, किसमें पाया जाता है? साइकान में पाया जाता है, ठीक। और जो ल्यूकेनॉइड टाइप का होता है वो किसमें पाया जाता है? स्पॉन्जिला में पाया जाता है। याद रखिएगा, काम देंगे सभी। The current of water that flow through the canal system, कह रहा जो वाटर करंट है वो कैनाल सिस्टम के थ्रू इंटर करता बॉडी में, ब्रिंग टू द फूड, और लेके किसको जाता है? भोजन को और ऑक्सीजन को, and carries away carbon dioxide, और जब बाहर निकलता है तो किसको लेके आता है? कार्बन डाइऑक्साइड को और नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल को लेकर के बाहर आता है। अतः हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि the canal system help in the sponge of the nutrition, respiration and excretion. हम इस बात को कह सकते हैं कि जो कैनाल सिस्टम होता है वो जो है porifera में या इसमें स्पंज में क्या काम करते हैं? न्यूट्रिशन का काम करते हैं, रिस्पायरेशन का काम करते हैं और किसका काम करते हैं? एक्सक्रीशन का काम करते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ जाते हैं, स्केलेटन की बात करते हैं। Almost all sponges possess an internal skeleton, इन सभी के पास इंटरनल स्केलेटन पाया जाता है। It may consist of the tiny calcareous और सीलियस स्पेक्यूल्स कह रहा है या तो कैलकेरिया के बने हुए या तो सीलियस, सिल्सियस के बने हुए क्या पाए जाते हैं, स्पेक्यूल्स कांटे पाए जाते हैं। Are in the fine spongin fibre, या तो किसके बने होते हैं, स्पॉन्जिन फाइबर के बने होते हैं, अथवा बोथ, यानी तीन प्रकार के कैलकेरिया के, सिलिसियस के और किसके, स्पॉन्जिन फाइबर के बने हुए जो हैं क्या पाए जाते हैं, इनमें स्केलेटन सिस्टम पाए जाते हैं। लोकेटेड इन द मीजोकाइम, कहाँ पे लोकेट होते हैं, मीजोकाइम में लोकेट होते हैं। The spicules are separated by cell called the क्या कहते हैं, देखिए the spicules are secreted by the cell called scleroblast. जिस सेल के सिक्रीशन से स्पेक्यूल्स का यानी कांटों का निर्माण होता है उसे स्क्लेरोब्लास्ट कहते हैं। क्या कहते हैं, स्क्लेरोब्लास्ट कहते हैं। और याद करिएगा, नोट करके रखिएगा कि प्रश्न पूछे गए, एक एक पॉइंट में एक एक प्रश्न लिखा हूं, एक एक प्रश्न, ये सभी पीडीएफ आपका उतना वैल्यूएबल है कि अगर आप इसे अच्छी तरह से पढ़ लिए तो मैं भरोसा दिलाता हूं आपको कि एक भी प्रश्न आपका मिस नहीं होगा। इस बात का आप यकीन करें और इज्जत जो है इसे तवज्जो दें, इसको इज्जत दे करके पढ़ें। जितना ज़्यादा इसे इज्जत देंगे उतना ज़्यादा आप में वैल्यू एडिट होती जाएगी। इस नोट्स को भले आपको लग रहा है छोटा है, छोटा नहीं है, ये छोटा बहुत है लेकिन खोटा बहुत है और आपको बहुत ज़्यादा लाभ देने वाला है, ये मैं भरोसे से कह रहा हूँ और मुझे पूर्ण यकीन है कि आपके प्रश्नों को मैच हम करवा पाएंगे। हम 100% प्रश्नों की बात तो नहीं करते, लेकिन 115 से 120 प्रश्नों का हम टारगेट लेके चल रहे हैं और उतने प्रश्नों को हम अवश्य मैच करवा पाएंगे अपने नोट्स से, अपने practice paper से, और ये मुझे भरोसा है और विश्वास भी है। आप बस क्लास को देखते रहें, अपने मित्रों को शेयर करते रहें। चलिए बात कर रहे थे कि spicules are secreted by the cell called scleroblast. जो कांटे होते हैं वो किसके सिक्रीशन से बने होते हैं, स्क्लेरोब्लास्ट के सिक्रीशन से बने होते हैं। They vary in the shape and size, ये शेप और साइज में वेरिएबल होते हैं। The spongin fibres are secreted by the cell termed as the spongioblast. Spongioblast, जो स्पॉन्जिन फाइबर बनते हैं वो किसके द्वारा होते हैं, स्पॉन्जियोब्लास्ट के द्वारा सिक्रीशन से बनते हैं। They are formed by the protein collagen and occurs at the network. अब बात करते हैं किसके, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की। Mouth and digestive cavity is lacking, इसमें माउथ और डाइजेस्टिव कैविटी लैक होती है, मतलब नहीं पाई जाती है। न्यूट्रिशन इज होलोट्रॉपिक, न्यूट्रिशन कैसा होता है, होलोट्रॉपिक होता है। Digestion is the intracellular, digestion intracellular occurs, digestion in the intracellular, digestion कैसा होता है, इंट्रासेलुलर होता है। Occurs in food vacuoles, food vacuoles में एज द प्रोटोजोआ, जैसे कि प्रोटोजोअन्स में होते हैं, ठीक, यहाँ पर आ जाते हैं।
Sponges are the filter feeder. एक प्रश्न यहाँ पर आ गया, स्पंजेज जो होते हैं कैसे होते हैं? फिल्टर फीडर होते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं सस्पेंशन फीडर भी कहते हैं। ये देखिए आपका कलर नहीं किया गया है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। स्पंजेज जो होते हैं आपके फिल्टर फीडर होते हैं या तो सस्पेंशन फीडर होते हैं। Food is stored in the mesenchyme cell. Food कहाँ स्टोर होते हैं? मेजेनकाइम सेल में स्टोर होते हैं। कॉल्ड थीसोसाइट, क्या कहा जाता है? थीसोसाइट कहते हैं। जो फूड जो है कहाँ पे स्टोर होते हैं? मेजेनकाइम में स्टोर होते हैं। इन्हीं को हम लोग थीसोसाइट कहते हैं, यानी थीसोसाइट के रूप में फूड स्टोर होता है। Plankton is an the important food source of the sponge. Plankton जो, जो प्लैंकटन या फाइटोप्लैंक्टन होते हैं वो स्पंज के क्या होते हैं? बेहतर फूड सोर्स होते हैं। आगे बढ़ जाएंगे। सर्कुलेशन कह रहा है distribution of food from the ingesting cell to others is brought about to the wandering amoeboid cell, the trophozoites and the merozoites. Respiration की बात करें, respiration occurs by the diffusion. Respiration किसके द्वारा होता है? डिफ्यूजन के द्वारा होता है। याद रखिएगा टर्म है diffusion of gases through the body surface. कहाँ से होता है? बॉडी सरफेस से होता है। प्रोसेस कौन से होती है? डिफ्यूजन होती है, which are in the direct contact with water. This is called surface respiration. यही कारण होता है कि इसे हम लोग सरफेस रिस्पायरेशन भी कहते हैं। आगे की तरफ बढ़ेंगे और अगला प्रश्न है आपका एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन में आ जाएंगे तो excretion also occur by the diffusion. Excretion और रिस्पायरेशन दोनों कैसे हो रहे हैं? डिफ्यूजन के द्वारा हो रहे हैं और किससे हो रहे हैं? बॉडी सरफेस से हो रहे हैं। Excretory matter is mainly ammonia. Excretory matter क्या होता है? अमोनिया होते हैं। स्पंजेस, सो स्पंजेस को इसीलिए क्या कहते हैं? अमीनोटेलिक एनिमल कहा जाता है। रिप्रोडक्शन की बात करते हैं। Reproduction is asexual as well as sexual. Reproduction कैसा होता है? सेक्सुअल भी होता है और एसेक्सुअल भी होता है। The form occurs by the budding. जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है एक फॉर्म बनाता है, शरीर बनाता है, संरचना बनाता है, जिसे बडिंग कहते हैं। बडिंग के द्वारा होता है। Or by the special cell mass called gemmules, जिसे जीम्यूल कहा जाता है, जीम्यूल के द्वारा होता है। जब आप क्लास ट्वेल्थ का पढ़ेंगे पहला चैप्टर तो वहां पे इसके बारे में दिया गया है। Sexual reproduction involve the formation of the ova and spermatozoa. और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है किसके द्वारा होता है? ओवा के द्वारा और किसके द्वारा? स्पर्मेटोजोआ के द्वारा। डेवलपमेंट की बात करें, zygote develops into a new sponge. Zygote develop करके नए स्पंज का निर्माण करता by the holoblastic segmentation. Life cycle includes a free swimming larva. Life cycle में इसके दो फ्री स्विमिंग लार्वा पाए जाते हैं। एक को कहते हैं एम्फीब्लास्टुला लार्वा, साइफा के द्वारा होता है यानी साइकान के द्वारा, और पैरेन्काइमुला लार्वा जो है ल्यूकोसोलिनिया का। याद रखिएगा प्रश्न पूछे जाते हैं आपका एम्फीब्लास्टुला और जो है एज इन द साइफा और parenchyma as in the Leucosolenia के द्वारा, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाते हैं और आपका यहाँ पे दिया गया है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन को हम लोग क्या कहते हैं, वर्गीकरण कहते हैं। हाँ, आप सब मित्रों को, जितने भी मित्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं, देख रहे हैं, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने चाहने वाले मित्रों के पास शेयर कर दीजिए और उनसे बताइए कि आपके काम की चीज़ें यहाँ पे चलाई जा रही हैं। Study with pradeep आपके लिए लगातार कार्यरत है और मैं बार-बार एक बात आपके साथ दोहराता हूँ, आज फिर दोहरा रहा हूँ कि यदि आप सोच सकते हैं तो आप कर सकते हैं और आप वह भी सोच सकते हैं जो आज तक आपने सोचा नहीं है। तो जल्दी से कलम उठाइए और अपने तैयारी में जुट जाइए, जो आने वाले फ्यूचर के आपकी एक, ना सिर्फ आपके फ्यूचर को गढ़ने के लिए तैयार बैठा है भविष्य, बल्कि आने वाली आपकी सात पीढ़ियों के फ्यूचर को गढ़ने के लिए तैयार बैठा है। और जब आप शिक्षक बन जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो आपकी कलमों से लिखे हुए वाइट बोर्ड पे देखने में भले ब्लैक कलर आपका सुंदर नहीं लगता है, कहते हैं ना ब्लैक कलर का मतलब होता है निगेटिव एनर्जी को ले आता है, लेकिन याद रखें कि उसी ब्लैक कलर से, ब्लैक बोर्ड से ही किसी बच्चे का भविष्य उज्जवल हो जाता है। तो आप ऐसे टीचर बन के जाने वाले हैं जो बच्चों के भविष्य को उज्जवल करने वाले हैं और आपके द्वारा पढ़ाए गए बच्चे युग युगांतर तक जो है आपकी गाथा गाते रहेंगे। तो इसलिए आज आपको परिश्रम करना पड़ेगा ताकि कल का फ्यूचर जो हो वह आपका बेहतर हो सके। चलिए क्लासिफिकेशन को याद करने का प्रयास करते हैं और कोशिश करते हैं क्लासिफिकेशन याद हो जाए। सबसे पहले फाइलम की बात करेंगे। फाइलम जो होता है वो होता है porifera। Porifera में तीन क्लास हैं, एक है आपका कैलकेरिया, दूसरा क्लास है आपका हेक्साटेनेलिडा और तीसरा है डेमोस्पॉन्जिया, ठीक है। जो कैलकेरिया क्लास है उसका एक आर्डर है होमोसीलिया या होमोकोला और दूसरा है हेट्रोकोला, ठीक है। होमोकोला में जो होता है वो उसमें ल्यूकोसोलिनिया आता है और जो हेट्रोकोला उसमें साइकान, साइफा ये सब आ जाते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें हेक्सेटेनेलिडा में, तो हेक्सेटेनेलिडा का जो पहला ऑर्डर है हेक्सा स्टोरोफोरा और दूसरा जो ऑर्डर है यहाँ पे तो वो है एम्फी डिस्कोफोरा। जो हेक्सा हेक्सा स्टोरियोफोरा है उसमें यूप्लेक्टेला आ जाता है और जो एम्फी डिस्कोफोरा है उसमें हाइलोनेमा आ जाता है और क्या आ जाता है फेरोनीमा आ जाते हैं। डेमोस्पंजिया क्लास डेमोस्पंजिया की बात करें तो इसमें आर्डर एक है मैक्सोस्पॉन्जिडा। मैक्सोस्पॉन्जिडा में ऑसलेरिया है, रेला है, ऑसरेला है, ठीक है। उसके बाद क्या है हाल हाल सार्का है। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं टेट्राटेनेलिडा। टेट्राटेनेलिडा में आपका जो है यहाँ पे जॉर्डिया है, और यहाँ पे मोनो क्या है, मोनेक्सोनिडा। मोनेक्सोनिडा में कई अलग-अलग स्पीसीज हैं, और इसी में आपका एक है क्लियोना, ठीक है, आपको अभी पढ़ना होगा। यहाँ पे अगर देखें तो क्लियोना है और स्पॉन्जिला है इसी में आपका, और कौन है, स्पॉन्जिला के बाद आपका दो यहाँ पे हैं। वहीं पे अगर बात कर लेते हैं इस पे क्रेटोसा में, क्रेटोसा में क्या है, क्रेटोसा में जो है आपका यू स्पंजिया है, दोनों में यू स्पंजिया रखा नहीं, यू स्पंजिया है, हिप्पो स्पंजिया है, और क्या है ये है आपका कुछ है, एक कट गया, हारकोमा, ठीक है। चलिए जो भी होगा दो आपको याद करना है जो आपका मिल गया। अब यहाँ पर आ जाते हैं, कह रहा phylum porifera in class classified into three class. Phylum porifera को तीन क्लासों में बांटा गया है। पहला कैलकेरिया, कैलकेरिया की बात करते हैं तो they are found in marine, ये खारे पानी में पाए जाते हैं। सैलो छिछले पानी को कहते हैं ना, एंड कॉस्टल वाटर, क्या कहते हैं, सैलो वाटर मतलब छिछले पानी को कहते हैं ना। कुछ और कहते होंगे तो बताइएगा कमेंट करके, ठीक है। एक चीज़ मैं बता दूं आपको, देखिए अभी मैंने जो है पिछले क्लास में मैं पढ़ा रहा था तो वहाँ पे थोड़ा सा जैसे दिमाग में चलता रहता ना, तो मैं कुछ बोल रहा था कुछ और बोल दिया था। जैसे मैंने फैटल को शायद मृत्यु दर कहते हैं फैटल को, और हमने वहाँ पे फैटिक बोल दिया था, या फैटिक को ही शायद उल्टा बता दिया था, कुछ हुआ था। आप में से जिस मित्र ने इसे मुझे बताया, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि आपने कम से कम उसे कंसंट्रेट होकर के सुना और आपको लगा कि गलत है, आपने उसे कमेंट करके बताया। मैंने नाम तो मुझे भूल गया, व्हाट्सएप पे उन्होंने मुझे कमेंट करके बताया कि सर इसका मतलब ये होता है। आपको बहुत बहुत शुक्रिया। आप में से जिन मित्रों को, जैसे मान लीजिए मैंने कहा सैलो में छिछला, अब ठीक है मुझे लग रहा है छिछला होता है, अगर मान लेते हैं छिछला नहीं होता कुछ और होता है, तो आप, आप उसका कमेंट करके बता सकते हैं, कोई इसमें दो राय नहीं। मैं बार बार कह रहा हूँ, एक बार नहीं हर बार कह रहा हूँ कि मैं एज ए फ्रेंड पढ़ रहा हूँ। चैनल का नाम ही है Study with Pradeep, Pradeep के साथ आपको पढ़ना है, ठीक है। कोई चैनल ऐसा नहीं, आप फ्रेंड मान के चलेंगे तो आप इज्जत और शोहरत के साथ पढ़ सकते हैं। जब आप ये टीचर मान लेंगे ना तो थोड़ी सी आपके बीच में वो आ जाएगी। एज ए फ्रेंड मान चलिए, और हम लोग इसे बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे और भरोसा रखेंगे कि इस बार का जो वैकेंसी होगी उसमें हम लोग अच्छे तरह से सिलेक्शन लेकर के आगे की तरफ बढ़ जाएंगे, ठीक है। मुझे लगता है कि नेचर को भी यही पसंद है। हमारे पास सिर्फ जो है अभी तक जो रजिस्ट्रेशन हुए हैं सिर्फ छब्बीस लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। नेचर को लगता है पसंद है कि जो है ये जितने लोग हमारे साथ रजिस्टर्ड हो रहे हैं वो सभी लोगों का सिलेक्शन हो जाए, और ये छब्बीस लोग तो अपने आप को मान के चलें कि उनका पक्का है, सीट उनकी पक्की है। अगर वो बताए हुए सारे काम को कर रहे हैं तो उनकी सीट पक्की है, ठीक है। टीजीटी में तो हंड्रेड परसेंट पक्की है, पीजीटी में मान लीजिए अभी उनके बहुत टॉपिक हैं, तो पीजीटी के लेवल के लिए तो अभी आपको और परिश्रम करने की आवश्यकता है, चूँकि उसमें टॉपिक की संख्या ज़्यादा है। लेकिन टीजीटी का कोर्स तो बहुत जल्दी ख़त्म करने वाले हैं, और टीजीटी वालों के लिए थोड़ा सा, लेकिन पीजीटी वालों के लिए वक्त मिलेगा ना तो उनका भी कवर हो जाएगा, लेकिन अभी थोड़ा सा उनका कोर्स लेंदी है।
तो मुझे लगता है जल्दी से आप भी सब्सक्राइबर बने और आपको भी इसका लाभ हो सकता है। इस नेचर ये चाह रहा होगा आपको भी एक मौका मिले और आप उसको कहाँ चले जाएं, सिलेक्शन की तरफ बढ़ जाएं। तो हम लोग बात कर रहे थे कैलकेरिया क्लास की। चलिए टाइम बहुत कम है और बातें बाद में भी कर लेंगे, फोकस करके पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, they are found in the marine, कहाँ पाए जाते हैं? खारे पानी में पाए जाते हैं। सैलो एंड कास्टल वाटर, जो कास्टल मतलब क्या होता है, तटीय पानी होता है ना, छिछले और टटली तटीय पानी में पाए जाते हैं। They their skeleton is composed of the calcarea या calcareous spicules made up of the calcium carbonate. इसका जो स्पेक्यूल्स होता है यानी स्केल्टन होता है, इसका जो कांटा होता है वो किससे बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ठीक। आगे बढ़ जाते हैं। The body is cylindrical and exhibit radial symmetry. इसकी बॉडी कैसी होती है? सिमेट्रिकल होती है, सिलेंड्रिकल होती है और रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। आपसे पूछा जाएगा कि in which class of the sponges have radial symmetry, तो आप कहेंगे calcarea class have radial symmetry, याद रखिएगा। उसके बाद आ जाएंगे the body organisation is asconoid, syconoid और ल्यूकेनॉइड टाइप के पाए जाते हैं। यहाँ पे साइफा इसका एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद क्लेथरीना इसका एग्जाम्पल हो जाता है। हेक्साटेनेलिडा दूसरा क्लास है, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। They are found in marine and the deep sea. कहाँ पाए जाते हैं? खारे पानी में पाए जाते हैं, मैरीन वाटर में, और डीप मतलब गहरे पानी में पाए जाते हैं ना। The skeleton is made up of six red क्या है, सिलिसियस स्पेक्यूल्स, सिलिका के बने हुए कांटे पाए जाते हैं और छह लाइनों में बने होते हैं, ठीक है, सिक्स रेड होते हैं। The body is cylindrical, is shape is exhibited to the radial symmetry, और इसमें भी क्या पाया जाता है? रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। आ जाते हैं इधर, the canal system of the Sycon और द ल्यूकॉन, कह रहा है इसमें साइकान और ल्यूकॉन टाइप का कैनाल सिस्टम पाया जाता है। यूप्लेक्टला हाइलोनिमा इसके उदाहरण हो जाते हैं। डेस्मोस्पंजिया, एक सेकेंड, डेस्मोस्पंजिया की बात करें, they are found in the marine और द फ्रेश वाटर. डेस्मोस्पंजिया कहाँ पाया जाता है? खारे पानी में अथवा सादे पानी में। The body of is asymmetrical, इसकी बॉडी कैसे होती है? एसिमेट्रिकल होती and cylindrical in shape. The canal system is the leuconoid type का कैनाल सिस्टम पाया जाता है। The skeleton comprises spongin fibres, siliceous spicules which is the monoxon and triaxon. तो यहाँ पर आपका आ जाएगा स्पॉन्जिला और स्पॉन्ज स्पंजिया और स्पॉन्जिला, इसके उदाहरण हो जाते हैं। porifera के कुछ एग्जाम्पल हैं जिन्हें हमें डिटेल में पढ़ना है, तो यहाँ पे लिखे गए, जैसे साइकान को हमें डिटेल में पढ़ना है तो these are the Solitary or colonial marine sponge found in the shallow water attach to the rocks. किससे? चट्टानों से जुड़े होते हैं, खारे पानी में पाए जाते हैं। द बॉडी इज, इनकी जो शरीर होती है सिलेंड्रिकल, कैसे होती है? सिलेंड्रिकल होती है आकार में, एंड न्यूमरस स्पोर, और बहुत सारे इनमें छिद्र पाए जाते हैं यानी स्पोर पाए जाते हैं। The radial canal is made up of the flagellated cell. Radial canal किससे बनी होती है? फ्लैजिलेटेड कोशिकाओं से बनी होती हैं। Water enter the body through the ostia. Water इसमें कहाँ से इंटर करता है? ऑस्टिया से इंटर करता है। Reach to the radial canal, और कहाँ पहुँचता है? रेडियल कैनाल पे। बाय द पोरोस, क्या होता है? प्रोसोपाइल, और किसके द्वारा? तो यानी आप इसको लिखेंगे ऑस्टिया, प्रोसोपाइल और रेडियल कैनाल, ठीक है। जैसे आप रेलवे स्टेशन जाते हैं तो कहते हैं ना कि this train is go to the Prayagraj via Jaunpur, ठीक। तो यह ट्रेन कहाँ जाती है? प्रयागराज जाती है, लेकिन जौनपुर से होते हुए, ठीक। मान लेते हैं किसी ट्रेन से आप सफ़र कर रहे हैं, सायगंज से आपने ट्रेन पकड़ी, जहाँ से मैं पकड़ता था पहले, तो सायगंज से आपने ट्रेन पकड़ी तो वहाँ पे लिखा रहता था कि यह ट्रेन आपको इलाहाबाद ले जाएगी, लेकिन वो कहाँ से होते हुए? जौनपुर से, तो ऐसा बोला जाता ना। तो वही कह रहा है कि जब वाटर इंटर करता है तो इंटर तो करता है आस्टिया से, लेकिन जाता कहाँ है? रेडियल कैनाल में, लेकिन किससे होते हुए? वाया जो है बाई पोरोफाइल्स, पोरोफाइल से होते हुए, ठीक है, पोरोपाइल्स के द्वारा, माफ करिएगा एक मिनट एक minute, ostia and reach to the radial by होते हुए, ठीक है, बाई प्रोसोपाइल, ठीक, द्वारा, उनके किसके द्वारा? प्रोसोपाइल के द्वारा हो, ठीक। These species undergo both sexual and asexual mode of reproduction. यहाँ पे सेक्सुअल और एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पाया जाता है। ये एक मिनट यहाँ से मैं फिर से आपको बता दूं, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया पढ़ने में, मैं बाई को बाया पढ़ रहा था। कह रहा है कि आस्टिया में पानी, पानी water are enter through the body, body में इंटर करता है कहाँ से? आस्टिया से, and reach to the radial canal, और कहाँ पहुँचता है? रेडियल कैनाल में। बाई किसके द्वारा? बाई मतलब होता है द्वारा, किसके द्वारा? तो प्रोसोपाइल के द्वारा, ठीक है। अब आप कहेंगे पानी जो है आस्टिया में जो घुसता था रेडियल कैनाल तक पहुँचता था, किसके द्वारा पहुँचता था? तो आप कहेंगे प्रोसोपाइल द्वारा, प्रोसोपाइल द्वारा, ठीक है। ये थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो गई थी, मुझे लगता है कि अब आपका क्लियर हो गया होगा। उसके बाद बात करते हैं किसकी? क्लियोना की। क्लियोना की बात करें, they are also known as the boring sponge. इसे क्या कहते हैं? बोरिंग स्पंज कहा जाता है। Found in the coral skeletons, mollusca shell, other calcareous object, ठीक है। They are green, purple और light yellow in colour. The canal system in the is the characteristic of the leuconoid type. इसमें जो कैनाल सिस्टम पाया जाता है कैसा पाया जाता है? Leuconoid type of the sponge. Sponge में ल्यूकोनॉइड टाइप का कैनाल सिस्टम पाया जाता है। And they reproduce asexually and sexually.
यूप्लेक्टला की बात करते हैं, these are also known as the Venus fly bas flower basket. इसे क्या कहते हैं? वीनस फ्लावर बास्केट कहते हैं। That and are found in the deep water, ये गहरे पानी में पाए जाते हैं। The body is cylindrical, body कैसे होती है? सिलेंड्रिकल होती है, लॉन्ग होती है, curved, fastened in the mud at the bottom of the sea. The canal system is simple syconoid type. इसमें जो कैनाल सिस्टम पाया जाता है साइकोनॉइड टाइप का पाया जाता है। The skeleton consist of the calcium spicule, siliceous spicule, sorry siliceous spicules fuse at the tip, formation of the three dimension network of the parietal gap. Spongilla की बात करते हैं, they are largely found in the ponds. Spongilla कहाँ पाया जाता है? तालाबों में पाया जाता है, streams, lakes, growing on the submerged plant and sticky. The body wall consist of the thin dermis provided with pores called ostia. They possess a Rogan canal system. The they क्या कहते हैं, Rogan type of canal system पाया जाता है किसमें? स्पॉन्जिला मच्छा। They reproduce sexually as well as asexually. ठीक, एग्जाम पॉइंट से कुछ प्रश्न यहाँ पे लिखे गए हैं, जैसे कि क्लियोना किसमें पाया जाता है? क्लियोना को और क्या कहते हैं? द बोरिंग स्पंज कहते हैं। स्पॉन्जिला को कहते हैं द फ्रेश वाटर स्पंज कहते हैं। स्पॉन्जिया यू स्पंजिया को बाथ स्पंज कहते हैं। पेट्रियन को क्या कहते हैं? नेपच्यून्स गैप कहते हैं। यूप्लेक्टिला को वीनस फ्लावर बास्केट कहते हैं। हाइलोनीमा को द ग्रास रोप स्पंज कहते हैं। और उसके बाद the sponge of is often green due to symbiotic algae, जो क्लोरेला के साथ ही सिम्बियाटिक एसोसिएशन रखता है, जिसके कारण ये ग्रीन दिखाई पड़ते हैं। और एक होता है क्लीना, चालिना या कालिना कहते हैं इसे, मर्डी mermaids globes are dead man's finger कहा जाता है इसे। क्यों ये सेशन में आ जाते हैं और कुछ प्रश्नों के आपको आंसर देना है। ज़्यादा प्रश्न नहीं है, चालीस पचास प्रश्न है, पैंतीस छत्तीस प्रश्न है और इसका आंसर आपको दे देना। स्पंजेज आर, स्पंजेज कैसे होते हैं? तो ये तो बिना पूछे अच्छे आप बताएंगे कैसे होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ठीक है, उसके बाद एम्फीब्लास्टुला लार्वा किसका है? स्पंज का होता है, यह भी आप जानते हैं। यहाँ पर देखिए आपका कुछ लिखा गया है, एम्फीब्लास्ट स्पंज के जो लार्वा होते हैं एम्फीब्लास्टुला पैरेन्काइमुला। और उसके बाद सिलेंट्रेटा की बात करें तो सिलेंट्रेटा के पेनुला, हाइड्रुला और सेफिस्टोमा जो हैं ये लार्वा होते हैं। प्लेटेहेलमिन्थीज की अगर बात करें, हेलमिन्थीज की बात करें, मेरेसीडियम लार्वा होते हैं, स्पोरोसिस्ट लार्वा होते हैं, रेडिया लार्वा होते हैं और सर्केरिया मेटासर्केरिया लार्वा होते हैं। इकाइनोडर्म की बात करें।
Pennaria larva and bipinnaria larva पाए जाते हैं, ठीक है। In which type of canal system of the sponge the spongocoel is lined by the choanocyte cell. कह रहा कौन सा ऐसा कैनाल सिस्टम जिसमें स्पॉन्जोसिल कोइनो स्पॉन्जोसिल जो है वो किसके द्वारा लाइन की गई, कोइनोसाइट सेल के द्वारा। तो एस्कान टाइप के कैनाल सिस्टम में ऐसा होता है। Of the following spicules are found in, spicules कहाँ पाए जाते हैं, तो आप कहेंगे ए और सी, मतलब आपका स्पॉन्जिया में और यूप्लेक्टिला में। आगे बढ़ जाएंगे। Which of the following animal is the sponge, कह रहा कौन ऐसा है जो स्पंज है यहाँ पे, तो यहाँ पे दो जो हैं आपके स्पंज हैं, हेलिसार्का और जो है आसिक्लेरा जो है, ये दोनों आपके एग्जाम्पल हो जाते हैं यहाँ पे स्पंज के। Which of the following sponge lacks spicules, कौन ऐसा स्पंज है जो, अ, कांटे को लैक करता मतलब नहीं रखता है, but, but has skeleton of the spongin fibre, लेकिन उसमें स्केलेटन किसका पाया जाता है, स्पॉन्जिन फाइबर का पाया जाता है। तो वो आपका है Phylospongia but not Spongia, Phylospongia लेकिन स्पॉन्जिया नहीं। Which of the following sponges has skeleton of the spongin fibre, कह रहा कौन ऐसा है जिसमें स्पॉन्जिन फाइबर का स्केलेटन पाया जाता है, तो आप कहेंगे च-, चलीना का, किसका, कलीना या चलीना जो भी आप पढ़िए, चलीना में, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं which of the following types of the cell store reserve food in the sponge, कह रहा कौन ऐसी सेल है जो रिजर्व फूड को रखती हैं, तो आप कहेंगे थीसोसाइट है। कौन है, थीसोसाइट है, आपका सही आंसर है। बाथ स्पंज को यू स्पंजिया कहते हैं, यह भी आपका सही है। Blastopores give rise to the mouth, blastopore किसको पैदा करता है, माउथ को पैदा करता है, ठीक है। उसके बाद जो है which sponge is detrimental to pearl industry, कह रहा कौन ऐसा है जो पर्ल इंडस्ट्री के लिए डिटरमाइंड होता है, मतलब नुकसानदायक है, कौन ऐसा है जो पर्ल इंडस्ट्री के लिए नुकसानदायक, तो आप कहेंगे क्लियोना जो है ये पर्ल इंडस्ट्री के लिए नुकसानदायक होते हैं। Which cell are found only in the sponge, कह रहा कौन सेल सिर्फ स्पंज में पाई जाती है, तो आप कहेंगे कोइनोसाइट की कोशिकाएं, यही इसका बेसिक फीचर गुण है। और in which of the canal system spongocoel is lined by the choanocytes, कह रहा कौन ऐसा है जो स्पॉन्जोसिल को कोइनोसाइट में रखता है, तो आप कहेंगे स्पंज एस कोनो asconoid type. Which of the following not a sponge, कह रहा कौन ऐसा है जो स्पंज नहीं है, आपको बताना है। यू स्पंजिया, स्पॉन्जिला और यहाँ पे पेट्रोस्पांजिया। पेट्रोस्पांजिया जो होता है ये प्रोटोजोआ है and belonging to the class Mastigophora, किससे बिलोंग करता है, मैस्टिगोफोरा क्लास से बिलोंग करता है। और it is the connecting link between protozoa and porifera, यह कनेक्टिंग लिंक है किसके बीच में, प्रोटोजोआ और जल्दी बताइए, porifera के बीच में, ठीक है। Type of canal system found in the Leucosolenia is called. Leucosolenia में किस प्रकार का कैनाल सिस्टम पाया जाता है? तो एस्कॉन टाइप का पाया जाता है। Totipotent cell in sponges, totipotent cell sponge में किसकी बनी होती है? तो आप कहेंगे आर्कियोसाइट्स की बनी होती हैं। और उसके बाद archaeocyte totipotent cell give rise, they give rise to sex cell that is ova and sperm and play important role in the regeneration. Type of spicules found in the gemmules as Spongilla are monoaxon. चलिए आगे बढ़ जाते हैं और इसके बाद हम लोग कहाँ पे आ गए थे, यहाँ पे। Type of spicule found in the gemmules of the Spongia क्या हो गया, मोनोएक्सान। कौन हो गया, मोनोएक्सान हो गया। आगे आ जाएंगे, the sponges prosopyles is a, prosopyle क्या है, देखिए यहाँ पे इसी प्रोसोपाइल की हम लोग वहाँ बात कर रहे थे जहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हुई थी। Small canals which connected incurrent canal with the radial canal, कह रहा है कि जो कनेक्ट करता है करंट कैनाल को और किसके साथ जो है इनकरेंट कैनाल को रेडियल कैनाल के साथ कनेक्ट करने का काम करता है, उसी को क्या कहते हैं, प्रोसोपाइल कहते हैं। क्लियर हो गया। प्रोसोपाइल क्या है, इनकरेक्ट कैन, इनकरेंट कैनाल को जो है रेडियल कैनाल से जोड़ने का काम करता है, उसी को प्रोसोपाइल कहते हैं। ठीक हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं। The fertilization in sponge occurs, fertilization sponge में कैसा होता है, इंटरनली इन द मेसोकाइम, किसमें, इंटरनली होता है और मेसोकाइम में होता है। The sponge sponges were classified with plant till they discovery of, जो डिस्कवरी किसकी करते हैं तो आप कहेंगे circulation of the water through the their body. Which of the following cell type of the capable to give in rise to other part of the sponges, तो आप कहेंगे आर्कियोसाइट्स की कोशिकाएं में होता है। और which of the following feature is universally present in in all sponges, क्या रहा कौन ऐसा गुण है जो सभी स्पंजेज में पाया जाता है, तो आप कहेंगे presence of spongocoel. Spicules in the sponges are the formed by, आप कहेंगे स्क्लेरोब्लास्ट। स्पेक्यूल किससे बनते हैं, तो स्क्लेरोब्लास्ट से। और उसके बाद paragastric cavity of the another is another name of the paragastric cavity को दूसरे नाम से किस नाम से जाना जाता है, स्पॉन्जोसिल के नाम से जाना जाता है। Flagellated cell in sponges are called, flagellated cell जो स्पंज का होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं कोइनोसाइट की कोशिकाएं कहते हैं।
The diameter of ostia in sponges is regulated by, diameter जो होता है स्पॉन्जिया की रेगुलेट करता है किसके द्वारा? पिनेकोसाइट्स के द्वारा रेगुलेट करता है। Which one of the following is the correct sequence of the descending hierarchical taxa when the classified of Sycon. तो ये आपको क्लासीफाई करना होगा साइकान को, तो आप कहेंगे पैराजोआ, porifera और कैलकेरिया, ठीक है। Spicules of the sponges are formed by, spicules जो होते हैं स्पंज के वो बने होते हैं किसके? स्क्लेरोब्लास्ट के। किसके बने होते हैं? स्क्लेरोब्लास्ट के बने होते हैं। और उसके बाद the principal cell type present in the body wall of the Leucosolenia are, कह रहा है तो कौन सी होती हैं? तो आप कहेंगे पिनेकोसाइट्स, पोरोसाइट्स और उसके बाद कोइनोसाइट और amoebocytes. Skeneoids canal system found in, skenoid canal system किस में पाया जाता है? तो आप कहेंगे ल्यूकोसोलिनिया में पाया जाता है। Fertilization in Sycon occurs, fertilization Sycon में कैसा होता है? तो आप कहेंगे फर्टिलाइजेशन जो होता है वो इंटरनली इन द स्पॉन्जोसिल होता है। और उसके बाद the holoblastula is of Sycon is, holoblastula जो साइकान का होता है वो क्या होता है? एम्फीब्लास्टुला होता है। कैसा होता है? एम्फीब्लास्टुला होता है। Internal fertilization occur in, internal fertilization किस में पाए जाते हैं? तो आप कहेंगे साइकान में पाए जाते हैं। उसके बाद choanocytes are formed in, choanocytes बने होते हैं किसमें? साइकान में बने होते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे spicules are found in the found in, तो स्पेक्यूल्स जो बने होते हैं वो किसमें होते हैं? हार्डमानिया और साइकान में। और लास्ट में आ जाएंगे Olianthus stage of seen in the development of the Sycon. Olianthus stage किसके डेवलपमेंट में पाए जाते हैं? तो साइकान के डेवलपमेंट में पाए जाते हैं। और इसी के साथ आपका porifera आज कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो। अपने मित्रों को भी शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।